Bihar के शिक्षा विभाग में तहलका मचाने वाले kk pathak को लेकर बड़ी खबर सामने आ सकती है। जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री nitish kumar बहुत जल्द ही kk pathak का पद बढ़ा सकते हैं। उसके बाद kk pathak पूरे Bihar के सभी विभागों को हैंडल करेंगे। शिक्षा विभाग में अपर मुख्य सचिव बनने के बाद लगातार एक्शन में आए kk pathak ने कई नए प्रयोग किए हैं। उन्होंने स्कूलों में छात्रों के साथ शिक्षकों की उपस्थिति को सुनिश्चित किया है। kk pathak ने बीपीएससी से बहाल एक लाख बीस हजार शिक्षकों को नियुक्ति पत्र देने के साथ उनकी पदस्थापना तक को मॉनिटर किया है। kk pathak के नेतृत्व में बीपीएससी से बहाल शिक्षकों ने ट्रेनिंग ली और अब स्कूलों में पढ़ा रहे हैं। kk pathak ने स्कूलों के निरीक्षण का नियम बनाया, स्कूलों में साफ सफाई से लेकर पढ़ाई को सुनिश्चित कराया। बताया जा रहा है कि बहुत जल्द अब kk pathak की शिक्षा विभाग से विदाई होने वाली है। आइए जानते हैं इस खबर के पीछे की सच्चाई को। नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News, मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। Bihar के मुख्य सचिव amir subhani अगले साल यानी 2024 में सेवानिवृत्त होने जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि सरकार उन्हें एक्सटेंशन देने के मूड में नहीं है। यदि उन्हें एक्सटेंशन नहीं मिलता है तो किसी अन्य सीनियर आईएएस अधिकारी को Bihar सरकार का मुख्य सचिव बनाया जाएगा। सामान्य प्रशासन विभाग के मुताबिक Bihar के सात आईएएस अधिकारी आने वाले साल में रिटायर होने जा रहे हैं। इसमें से अभी Bihar में छह अधिकारी तैनात हैं, जिसमें से एक को केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर भेजा गया है। सामान्य प्रशासन विभाग के मुताबिक Bihar के सात आईएएस अधिकारी आने वाले साल में रिटायर होने जा रहे हैं। इसमें से अभी Bihar में छह अधिकारी तैनात हैं, जिसमें से एक को केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर भेजा गया है। मुख्य सचिव amir subhani 30 अप्रैल 2024 को रिटायर होने जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि अंजनी कुमार सिंह जैसे अधिकारियों की तर्ज पर amir subhani को nitish kumar एक्सटेंशन दे सकते हैं। वहीं सियासी गलियारों में चर्चा है कि amir subhani काफी दिनों से इस पद पर बने हुए हैं। उनकी जगह किसी वरिष्ठ आईएएस अधिकारी को मुख्य सचिव का पद दिया जाएगा। सूत्रों की माने तो इस रेस में सबसे आगे kk pathak का नाम चल रहा है। मुख्यमंत्री nitish kumar ने पहले भी अपने चहेते अधिकारियों को एक्सटेंशन दिया है। इस बार भी वो देते हैं कि नहीं, ये देखने वाली बात होगी। इससे पहले दीपक कुमार और त्रिपुरारी शरण को सरकार ने एक्सटेंशन दिया था। कहा जा रहा है कि amir subhani nitish kumar के सबसे खास हैं, उन्हें भी एक्सटेंशन दिया जा सकता है। यदि सरकार एक्सटेंशन नहीं देती है तो Bihar में मौजूदा अधिकारियों में से मुख्य सचिव का चयन किया जाएगा। 2024 में रिटायर होने वाले अधिकारियों में विकास आयुक्त विवेक कुमार सिंह जुलाई 2024 में रिटायर हो रहे हैं। उसके अलावा अगस्त 2024 में ब्रजेश मेहरोत्रा रिटायर होंगे। नवंबर 2024 में केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर काम कर रहे मनु भाई परमार का नंबर आएगा। उसके अलावा उन्नीस सौ नवासी बैच के सफाई कर्मचारियों के राष्ट्रीय आयोग के सचिव आर के खंडेलवाल मई 2024 में रिटायर होने वाले हैं। लखीसराय के जिलाधिकारी अमरेंद्र कुमार जनवरी 2024 में रिटायर होने वाले हैं। नवादा के जिलाधिकारी भी 2024 में रिटायर होंगे। बिहार सरकार Amir Subhani के रिटायर होने के बाद वर्तमान सीनियर अधिकारियों में से किसी को मुख्य सचिव बनाएगी। इसमें सबसे आगे जो नाम चल रहा है वो है KK Pathak का। KK Pathak वर्तमान में बिहार सरकार के शिक्षा विभाग में अपर मुख्य सचिव के पद पर कार्यरत हैं। सीनियरिटी के मामले में देखा जाए तो जल संसाधन विभाग के अधिकारी चैतन्य प्रसाद जुलाई 2025 में रिटायर होने वाले हैं। उसके अलावा शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak जनवरी 2028 में रिटायर होंगे। KK Pathak 1990 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। उसके अलावा इस कड़ी में उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के अधिकारी प्रत्यय अमृत भी हैं, जो जुलाई 2027 में रिटायर होंगे। इनमें से सबसे ज़्यादा तेज तर्रार और रिजल्ट देने वाले अधिकारी के रूप में KK Pathak को जाना जाता है। अनुमान लगाया जा रहा है कि KK Pathak को प्रमोशन देकर उन्हें मुख्य सचिव बना दिया जाएगा। शिक्षा विभाग में किसी और की नियुक्ति की जाएगी। मुख्य सचिव के पद पर उनका चयन होता है, जिनके रिटायरमेंट में अभी दो साल का वक्त बाकी हो। इस लाइन में बहुत सारे अधिकारी हैं। हालांकि KK Pathak के नाम की चर्चा शुरू हो गई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो शिक्षक संघ का सरकार पर दबाव भी है। सरकार भी चाहती है कि KK Pathak को बिहार का मुख्य सचिव बनाकर उन्हें प्रमोशन भी दे दिया जाए। हालांकि ये भी माना जा रहा है कि nitish kumar KK Pathak को मुख्य सचिव नहीं बनाएंगे। KK Pathak का विवादों से पुराना नाता रहा है। उनके मुख्य सचिव बनने के बाद बहुत सारे सवाल खड़े होने शुरू हो जाएंगे। जानकारों की माने तो KK Pathak किसी विभाग को सुधारने के लिए ठीक हैं, मुख्य सचिव पद के लिए नहीं। ध्यान रहे कि Amir Subhani Bihar के निवासी हैं। यूपीएससी परीक्षा में टॉप करने के बाद इन्हें बिहार कैडर मिला था। सुभानी से पहले त्रिपुरारी शरण बिहार के मुख्य सचिव बने रहे हैं। त्रिपुरारी शरण उन्नीस सौ पचासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं। शरण को कोरोना संक्रमण के दौरान तत्कालीन मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह के निधन के बाद बनाया गया था। Amir Subhani को सरकार ने बाद में मुख्य सचिव बनाया। Amir Subhani के बारे में कहा जाता है कि वे तेज गति से काम करने वाले अधिकारी हैं, इसलिए अनुमान लगाया जा रहा है कि KK Pathak Bihar के अगले मुख्य सचिव हो सकते हैं। ये जानकारी आपको कैसी लगी है हमें कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।